Hey guys, welcome back to my channel PentestHint और API security and pen testing के अंदर आज हम देखने वाले हैं एपिसोड टू जिसमें हम देखेंगे vulnerability broken object level authorization. So last video में हम लोगों ने देखा था कि एपीआई क्या होती है, पेन टेस्टिंग क्या होती है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है सो आप चेक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। सो, हम लोगों ने 2019 और 2023 दोनों की vulnerability को कंपेयर किया था। So broken object level authorization आपका 2019 में भी है एंड 2023 के अंदर भी आपका जो आपका API one है, आपकी vulnerability फर्स्ट है जो अभी आपके एग्जिस्ट करती है। सो, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि broken object level authorization क्या होता है। So broken object level authorization या फिर इसको बोल सकते हैं हम बोला। जैसे कि आप लोगों ने vulnerability देखी होगी IDOR. सो या तो आप इनसिक्योर डायरेक्ट ऑब्जेक्ट रेफरेंस बोल सकते हैं, IDOR बोल सकते हैं, या फिर आप इसे बोला it's mean broken object level authorization बोल सकते हैं। दोनों में कोई डिफरेंसेस नहीं है, सिर्फ नाम का अंतर है यहाँ पे। सो, जैसे भी आपके एंड पॉइंट्स होते हैं जहाँ पे आप IDOR के अंदर कुछ भी आईडीज़ वगैरह चेंज करके आप दूसरे यूज़र का access मतलब डेटा का access ले पाते थे, that's mean आप उस ऑथोराइज मतलब आप ऑथोराइज नहीं है फिर भी आप दूसरे यूज़र के थ्रू आप ऑथोराइज हो जाते थे सिर्फ उस आईडी को चेंज करने पे या फिर सेशन टोकन वगैरह को स्विच करने पे, जहाँ पे आपके ऑथोराइजेशन बैरियर या फिर जो टोकन्स वगैरह है वो प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहे होते या मिसकॉन्फिगर्ड होते हैं। इसका एक अनदर एग्जाम्पल देख सकते हैं हम कि ऑथेंटिकेशन आपके यूज़र नेम और पासवर्ड से वैलिडेट हो रहा है। Authorization होता है कि क्या वो अकाउंट आप ही का है। फॉर एग्जांपल अगर ABC और ABC password से मेरा अकाउंट ओपन होता है, सो ऑब्वियसली XYZ और XYZ से दूसरे का अकाउंट ओपन हो रहा है, तो क्या मैं उस आईडी को चेंज करके, उस वैल्यू को चेंज करके मैं ABC से XYZ account के अंदर जा सकता हूँ और उसका डेटा access कर सकता हूँ। That's mean मैंने यहाँ पे जो मेरा ऑथोराइजेशन था ऑब्जेक्ट लेवल पे, मैंने उसको ब्रेक कर दिया। सो ये vulnerability है मेरी broken object level authorization, जो कि सेम एज आपके IDOR की तरह ही वर्क करती है। इसके अगर सिनेरियो से रिलेटेड बात करें, so for example an e-commerce platform for online stores, जहाँ पे वो प्रोवाइड करवाता है मल्टीपल जो उसके प्रोडक्ट्स होते हैं। Then हम लोगों ने उसको इंस्पेक्ट किया, उसके जो ब्राउज़र की रिक्वेस्ट थी और आइडेंटिफाई किया कि जो उस भी उसके एंड पॉइंट है वहाँ पे आपके शॉप नेम पे that's mean उसके प्रोडक्ट से रिलेटेड कुछ डेटा आ रहा है आपका। नाउ अगर जैसे for example shop one, shop two, shop three करके आ रहा है, तो मैं वहाँ पे जैसे ही शॉप वन और शॉप टू का करता हूँ तो मैं दूसरे प्रोडक्ट की डिटेल्स देख सकता हूँ, जबकि मैं ऑथोराइज्ड हूँ सिर्फ पर्टिकुलर उसी प्रोडक्ट की जहाँ पे मैंने उस चीज़ को विजिट किया है। या सिनेरियो टू में देख लेते हैं हम, For example like while the monitoring the network traffic, so यहाँ पे आपको वेरिएबल डिवाइस थी जहाँ पे फॉलोइंग हो रही है H T T P patch request में और अटैकर चेंज कर पा रहा है एच टी टी पी रिक्वेस्ट को। सो फॉर एग्जांपल मेरे पास यूज़र आईडी 54796 थी और अगर इसको रिप्लेस कर देते हैं यूज़र आईडी को तो 54795 की डिटेल्स आपको यहाँ पे शो हो जाती है। So this is the scenario 2। So एक बार इसका प्रैक्टिकल देख लेते हैं कि कैसे ये वर्क कर रहा है। एंड प्रैक्टिकल के लिए मेरे पास एक वनरेबल मशीन है जहाँ पे ऑलरेडी मेरे पास होस्टेड है एक एप्लीकेशन। सो यहाँ पे मेरे पास लोकल होस्ट पे एक एप्लीकेशन है जहाँ पे कंपनी नेम है मेरे पास एम एच टी करके। एंड एम एच टी के अंदर आ, आपको जो मेरा यू आर एल है which is A P I rule one version V and then user मेरे पास मल्टीपल है। सो फॉर एग्जांपल मैं अगर फाइव देखता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास ब्लैंक डिटेल्स आती है और सेम चीज़ अगर मैं यहाँ पे फोर कर देता हूँ सो you can see मेरे पास फोर की डिटेल्स एंड वन करके देखते हैं। सो you can see यहाँ पे मेरे पास वन की डिटेल्स मेरे पास यहाँ पे शो हो रही है इन जेसन फॉर्मेट। सो मैं यहाँ पे uh, एक टूल यूज़ ले रहा हूँ जो कि आप यूज़ ले सकते हो, uh, आपका एड ऑन आता है आपका और इजीली आपके कॉन्फ़िगर हो जाता है आपके ब्रेव ब्राउज़र के अंदर और गूगल क्रोम के अंदर। So this is the Talend API tester. So इसका आप फ्री वर्जन यूज़ में ले सकते हैं, इस ये मतलब I think so sufficient है। इसके अलावा कुछ और इश्यूज हो तो you can use the Postman and Burp Suite also, जो कि हम नेक्स्ट एग्जांपल्स के या फिर नेक्स्ट vulnerabilities के अंदर देख लेते हैं। सो टैलेंट के अंदर मैंने सिंपल यहाँ पे एक यूआरएल यूज़ में लिया है जो कि मेरा एपीआई का एंड पॉइंट है। एपीआई के एंड पॉइंट के बाद मैं जैसे इसको सेंड करता हूँ सो यहाँ पे मेरे पास नो कंटेंट आता है एंड कनेक्शन मेरा क्लोज दिखा रहा है और बाकी की जो हेडर्स की डिटेल्स है यहाँ पे आ जा रही है। सेम चीज़ मैं यहाँ पे इसको चेंज करते हैं फोर के अंदर, then four के अंदर मेरे पास डेटा नहीं है, थ्री करते हैं एंड then send. और जैसे ही मैं थ्री में करता हूँ सो यहाँ पे कंप्लीट रिक्वेस्ट हेडर्स देखते हैं। यहाँ पे आपको होस्ट दिख जाता है और रिस्पॉन्स में you can see कि I D three, user name Bob and name tester और जो भी मेरा फ्लैग था, क्योंकि ऑब्वियसली हम लोग टेस्ट बेड यूज़ में ले रहे हैं। एंड कनेक्शन रिक्वेस्ट के अंदर आपको यहाँ पे कुछ ऑथराइजेशन कोड नहीं है, that's why ये यहाँ पे इश्यूज है। सेम चीज़ अगर मैं यहाँ पे टू कर देता हूँ सो जैसे अभी बॉब के यूज़र्स की डिटेल्स दिख रही थी, then अब मुझे Alice King and then T H M जो भी मेरा फ्लैग था, एंड अगर हम सिंपली इसको वन कर देते हैं So you can see the John Scott. So यहाँ पे ऑथेंटिकेशन तो अलग है क्योंकि यूज़र नेम पासवर्ड्स कुछ है नहीं यहाँ पे, बट ऑथोराइजेशन यहाँ पे सिंपली एक यूज़र्स के ही होना चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर मैं वन की डिटेल्स देखना चाहता हूँ सो यहाँ पे मुझे वन ही मिले। सो इसके प्रिवेंशन के लिए आप लोगों ने देखा होगा यहाँ पे कि यहाँ पे आपको मल्टीपल चीज़ें यूज़ में आती है कि आप लोग Authorization मैकेनिज्म यूज़ में लें, क्योंकि आपने बहुत बार रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स के अंदर देखा होगा कि यहाँ पे फिक्स्ड आपके ऑथराइजेशन कोड एक लिखा हुआ आता है, जो कि ऑथराइजेशन बैरियर या फिर आप जे के थ्रू या फिर आप सिंपली एक रैंडम नंबर जनरेट कर सकते हैं कि ये सिर्फ यूज़र वन के साथ ही होगा। अब अगर नंबर चेंज होते हैं सो वो टोकन भी वहाँ पे एक्सपायर हो जाना चाहिए। सो अगर वन की जगह टू आता है सो जो नंबर जनरेट हुआ है वो सिर्फ वन के साथ ही वर्क करे, या फिर अगर कुछ अल्ट्रेशन या फिर चेंजेस होते हैं उस यूज़र डिटेल्स के साथ में सो वो वहाँ पे Authorization कोड डिस्कनेक्ट हो जाए। सो फॉर एग्जांपल फेसबुक का एग्जांपल लेके देख लेते हैं। सो आप फेसबुक के जैसे ही लॉगिन करते हैं तो आप जैसे एक ब्राउजर के अंदर लॉगिन कर रखे हैं, सो दोबारा आपको लॉगिन करने की नीड नहीं होती सेकंड टाइम पे या थर्ड टाइम पे। आप जैसे ही फेसबुक ओपन करते हैं आपका फेसबुक पेज डायरेक्ट ओपन हो जाता है, क्योंकि जहाँ पे आपका ऑथेंटिकेशन या फिर जो आपका ऑथराइजेशन जो कोड था वो आपके ब्राउज़र ने ऑलरेडी वहाँ पे सेव करके रख लिया है। सो, अब मैं वहाँ पे अगर दूसरा आईडी खोलना चाहूँ तो पहले मुझे उसको लॉग आउट करना होगा, then ही मैं दूसरी आईडी के ऑथराइज कर सकता हूँ, अदरवाइज़ नहीं। सो लॉग आउट करने के बाद क्या होगा, जैसे ही मैं लॉग आउट करता हूँ सो लॉग आउट करते ही वहाँ पे मेरा जो Authorization कोड है वो वहाँ पे मेरा एक्सपायर हो जाता है, डिस्कनेक्ट कर देता है, और अब मैं दूसरे यूज़र पे एक साथ लॉगिन कर सकता हूँ। So this is the simple vulnerability that बोला एंड OWASP top 10 के अंदर फर्स्ट पे आती है vulnerability सिंस 2019 से, अभी 2023 के अंदर भी। So broken object level authorization. So आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट vulnerability के साथ। जब तक के लिए टाटा बाय बाय।